नमस्ते प्यारे बच्चों, हिंदी प्रतम भासा कुमार भारती के कविता सीर्षव उर्चल हारे भागतीं के इस वेडियो में मैं आप सभी का स्वागत करते हूँ प्यारे बच्चों, पिछले वेडियो में हमने तीसरे और चौथे पध्यांस का भावार्थ उससे संबंधित आकलंकृती और भासा बिंदु के बारे में जानकारी प्राप्त कर चुके हैं इस वीडियो में हम बचे हुए सेस पध्यांसों का भावा आर्थ और उससे संबंधित उससे मतलब उस कविता से संबंधित पध्यविस लेसर और भासा बिंदु के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे प्यारे बच्चों आईए कविता का सस्वर गयान करते हैं मिट्टी से जो छीन लिया है वहतज देना धर्म नहीं है जीवन साधन की अवहेला कर्मवीर का कर्म नहीं है तिनका पत की धूल स्वयम तू है अनंत की पामन धूली किन्तु आज तू ने नभपत में छड में बद्ध अमरता छूली किन्तु आज तू ने नभपत में छड में बद्ध अमरता छूली अंतिम पध्यान से उसा जाग उठी प्राची में आवाहन यहनूतन दिनका उड़ चलहारी लिये हाथ में एक अकेला पावन तिनका उड़ चलहारी लिये हाथ में एक अकेला पावन तिनका तो आएए बच्चो कठी सब्दों के अर्थ जान लेते हैं सब्दा अर्थ मिट्टी से जो छीन लिया है यहां पर छीनने सताथ करे हैं प्राप्त करना छीनना मतलब प्राप्त करना अगला वह तज देना धर्म नहीं है तजना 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 मतलब त्यागना तजना मतलब त्यागना जीवन साधन की अवहेला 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 मतलब अवहेला अवहेला मतलब तिरसकार भी होता है उपेक्षा भी होता है अवहेला भी होता है तिरसकार तिरसकार उपेक्षा या अवहेला भी होता है कर्वीर का कर्वने हैं तिनका पत की धूल स्वयम तूल धूल मतलब मिट्टी का कड़ धूल मतलब मिट्टी का कड़ धूल स्वयम तूल है अनंद की पावन धूली पावन मतलब पवित्र पावन धूली किन्तू आज तूने नव पत में नव मतलब पहले लिक्चू कि हैं आकास पत मतलब रास्ता छड़ में बद्ध अमर्ता छोली अमर्ता मतलब अमर्त को प्राप्त कर लिया अमर्ता अमर्त या अमर होना अमर्त या अमर होना अर्ता छोली उसा जाग उठी प्राची में लोग कर चुके उसा मतलब प्रातकार, प्राची मतलब पुर्वधिसा आवाहन मतलब पुकार, आवाहन मतलब पुकारना, नूतन दिनका, नूतन मतलब नवीन दिनका, नूतन नवीन नया, नवीन नया नवीन दिनका उचल हारिल लिये हाथ में एक अकेला पावन दिनका अब यहां कठें सब्दों को देख लिए प्यारे बच्चों आईए कविता का भावर समझते हैं मिट्टी से जो छीन लिया है वह तज देना धर्म नहीं है कभी हारिल पक्षी से कहते हैं कि हे हारिल पक्षी मिट्टी से जो भी तुमको प्राप्त हुआ है उसको त्यागना तुम्हारा धर्म नहीं है जीवन साधन की अवहेला कर्म बीर का कर्म नहीं है कभी हालिल पक्षी से कहते हैं कि हे हालिल पक्षी जीवन चलाने के लिए जो भी तुमको साधन मिला है उस साधन की अवेलना करना उपेक्षा करना तुम्हारा कर्म नहीं है क्योंकि तुम्हें कर्मवीर हो तीनका पत की धूल स्वयमतू है अनंत की पावन धूली कभी तीनके को पत की धूल के समान बताया है और कहारा कि वो पत की धूल जब तुम हे हालिल पक्षी तुम अनंत उचाईयों को लेकर उड़ते हो तो वही तीनका क्या बन जाता है या वही तीनका रुपी धूल क्या ब पद्ध अमरता छूली है हारिल पक्षी आकास की अनत उचाईयों को छूते हुए आज तुमने अमरतों को प्राप्त कर लिया है प्राप्त किया है अर्थात मानव को धर्ती से ही सब कुछ प्राप्त होता है हे मानव जिन साधनों की सहायता से तुम्हारा जीवन चलता है उसका तिरसकार करना उसकी वहेलना करना उसकी उपेक्षा करना तुम्हारा धर्म नहीं है क्योंकि इन्ही साधनों के मार्ध्यम से तुम अपने जीवन के लक्ष को प्राप्त करोगे हे मानव तुम कर्मवीर हो और साधनों की उपेक्षा करना कर्मवीर का कर्म नहीं है यारे बच्चों कभी तिनके को पत्की धूल के समान मानते हैं और काते हैं कि यह पत़ की धूल नहीं यह इस्वर के चड़ों की पावन धूली है लेकिन स्वयण तुम हे मानव यह पावन धूली कब बनेगी जब तुम अनंद उचाईयों को छूते हुए अपने लक्ष को प्राप्त करोगे तब वही धूली क्या बन जाएगी पावन जो इसी के माध्यम से हारिल रुपी मानव ने आकास में पहुँच कर अर्थात अपने पुरुसार्थ के द्वारा उचाईयों को छूकर अमरत्त को प्राप्त कर लिया है। यह नया दिन युवावर्ग का आवाहन करता है कि अपने हाथ में निर्माण के साधन रुपी पवित्र तिनके को लेकर हे युवावर्ग उडान भरो अर्थात निर्माण के विशिष्ट साधनों के अभाव के बावजूद साधारण साधनों के द्वारा भी युवावर्ग को प्रगति के पत पर अग्रसर होना चाहिए प्यारे बच्चों इसमें कभी कह रहे हैं कि अगर हमारे पास विसिष्ट साधन नहीं है तो भी हमें एक सामान्य साधन एक साधारार साधन को लेकर ही हमें अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहिए अगर हम विसिष्ट साधनों क का इंतिजार करेंगे तो जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे अब सोचिए उधारेट के लिए अगर अब्दुल कलाम जी एक वैज्ञानिक बने जबकि बहुत गरीब परिवार से थे डाक्टर अंबेटकर जी समिती सभा के अध्यक्ष बने ओवी एक गरीब परिवार से थे लेकिन उन्होंने सामाने साधनों का प्रयोक करी उचाईयों को छूकर और अपने लक्ष को प्राप्त किया हैं आज अपने दिश में वो नाम किये हैं पहरे बच्चों आईए भासा बिंदु देखते हैं इसमें भासा बिंदु क्या है सबसे पहले देख लेते हैं आप देखें यहां पर आया है मिट्टी से जो छीने लिए मिट्टी से आया है सबसे पहले हम यहां पर कारक देख लेते हैं कारक आया है मिट्टी से मिट्टी से अब मिट्टी से जो छीने मिट्टी से से दो में है साधन के रुप में और अलगाव के रुप में यहां पर क्या है छीन लिया तो अलगाव के रुप में आ गया इसलिए कौन सा कारक हो गई हाँ अपादान कारक होगा अपादान कारक अपादान कारक फिर देखेंगे वह तज देना धर्म नहीं है महाने जीवन साधन, साधन की अब यहापे देखो आया, साधन की साधन की हम दो पड़ चुके हैं, जहाँ पर काकी के रारी रे आएगा हम आपे कौन सा कारक होगा? संबंध कारक संबंध कारक अगला देखेंगे यहाँ पर कर्मबीर का, कर्म नहीं है कर्मबीर का फिर आया का कर्मबीर का फिर आया का, का होगा तो कौन सा कारक होगा? प्यारे बच्चों संबंध कारक होगा कौन सा कारक होगा? संबंध कारक होगा क्योंकि काकी के रारी रे कर्म वीर का कर्म नहीं है तिनका पथ की धूल स्वायन्तु अब यहां पर भी की आया है यहां पर भी कौन सा कारक हुआ है संबंध कारक कौसा कारक संबंध कारक संबंध कारक अगला है है अनंत की पावन धूली अब देखिए यहां पर अनन्त की काकि की आया है संबंध कारक अब फेरे आप फिर देखेंगे अनन्त आया है यहां पे अनन्त में क्या हो जाएगा नीचे लिख देती हमें इसको अनन्त में समास आएगा समास अनंत में अ उपसर्ग लगा हुआ है अ उपसर्ग है आएगा न अन्त कौन सा समास होगा न अन्त न तत्पुरुष समास आप अगर एक्जाम में तत्पुरुष समास भी लिखेंगे तो भी आपको पूरा नमबर मिलेगा अनंत की पावन धूली किंतु आज अब इहां देखेंगे किंतु आज यहां पे किंतु आया है और आज आया है तो किंतु आज यहां पे पहचानना नहीं आता आपको एक्जाम में इसलिए इसको जान लो किंतु होगा तो समुच्चे बोधा कभ्य होगा और आज जहां होगा वहां क्रिया विशेसर अभ्य होगा तूने नब पथ में यहां पर आया पथ में पथ में मेराम पढ़ चुके पहले कई बार आ चुका है कौनसा कारक होगा अधिकरण कारक आगला है छड में बध अमर्ता छोली फिर देखे आया पथ में फिर क्या आ गया छड में कौनसा कारक अधिकरण कारक कौनसा कारक अधिकरण कारक अमर्ता छोली उसा जाग उठी प्राची में फिर आगे हैं प्राची प्राची आया प्राची में प्राची में आया इसलिए कौनसा होगा में आया आप देख चुके यहां भी लिख चुके हैं कई बार हम लोग देख चुके कौनसा कारक होगा अधिकरण कारक अधिकरण कारक अगला है आवाहन यह नूतन दिन का दिन का आया, दिन का, का आ गया, का कौनसा कारक हुगा आपका, का की के संबंध, संबंध कारक, दिन का, उड़ चलहारे लिए हाथ में एक अकेला पावन तिन का, हाथ में आया है, देखे, हाथ में कौनसा कारक फिर में आया, अधिकरण, अधिकरण कारक, कारक, अब इसमें आया है, हम देखेंगे, पावन आया है, समास होगे, आप संधी देख लेते हैं, आपको, संधी, पावन आया है, संधी विच्छेत होगा, इसका उधन, अन, कौनसी संधी होगी, दियान रखो, पहले सब्द का अंतिम अक्षर स्वर हो दूसरे सब्द का पहला अक्षर भी स्वर हो तो कौन सी संधी होगी? स्वर संधी कौन सी संधी होगी? स्वर संधी तो आईए बच्चों पद्यविस लेसर देखते हैं कि पद्यविस लेसर कैसे लिखा जाता है? निम्न लिखित मुद्धों के आधार पर पद्यव लेसर कीजिए अब इसमें आपको पांच कोस्चन आएंगे पहला इसमें आएगा कभी यह रचाईता के नाम लिखो आएगा कभी तक नाम दिया रहेगा मालो यह तो कभीता हम पढ़ रहे हैं इसलिए इसका लिख रहे हैं दो कभीता दी रहेगी कोई एक लिखना होगा इसकभीता के रचाईता कोण है उत्तर इसकभीता के रचाईता सिरी सच्चिदानंद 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 खीरनंद वात्सयायन वात्सयायन अगेजी हैं वात्सयायन वात्सयायन यह आपका पहला कोश्चन प्यार वात्सयायन दूसरा कोश्चन होगा इस रचना की की विधा दोनों कोश्चन आ सकता है विधा भी आ सकता है उसको विधा भी कहते हैं या प्रकार इस रचना की विधा या प्रकार क्या है तो आंसर होगा यह टेस्ट बुक में अनुक्रमडिका में विधा दिया हुआ है पाट का नाम विधा लेखक का नाम या कभी का नाम तो विधा में आपका कविता होगा, गजल होगा, पद्य होगा, हाइकू होगा तो जो होगा वो लिखना तो यह कविता है तो आप लिखेंगे इस रचना की विधा, इस रचना की विधा क्या है? कविता है, इस रचना की विधा कविता है, कर्द लिखेंगे प्यारे बच्चो तीसरा कॉश्चन होगा पसंदिदा पंक्तियां लिखो, अब पसंदिदा पंक्तियां जो आपको पंक्तियां पसंद होगी पूरे कवितार में वो आपको लिखेंगे प्यारे बच्चो अब मेरी पसंदिदा पंग्तियां ये है उसा जाग उठी प्राची में आवाहन या नूतन दिन का उठ चलहारे लिए हाथ में एक अकेला पाउंतिन का अब आपकी जो पसंदिदा पंग्तियां होंगी वही आप लिखोगे यहाँ पर जबा कम है इसलिए मै इसको संच्छेप में लिख रहे हूँ आपको ये पूरी पंग्तियां लिखना होगा नहीं तो आपको नंबर नहीं मिलेगा अब यहाँ पर देखें यह पंग्तियां आपको क्यू पसंद है यह पंग्ति आपको क्यू पसंद है आपको क्यू पसंद है कारट भी लिखना है क्यों पसंद है तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा क्यों पसंद है यह पंगती आपको लिखना होगा यह पंगती यह पंगती मुझे इसलिए इसलिए पसंद है क्योंकि इसलिए पसंद है क्योंकि इसमें क्या बता गया है तो इसमें बता गया है क्यों पसंद है क्योंकि इसमें देश के देश के नव युकों जीवन जगत के आवाहन को जीवन जगत के आवाहन को सुविकार करके लक्ष को प्राप्त करने की आवाहन को सुविकार करके सुविकार करके लक्ष को प्राप्त करने का संदेश दिया है यह पंक्ति मुझे इसलिए पसंद है अब इसमें देश के नव युकोको जीवन जगत के आवाहन को सुविकार करके लक्ष को प्राप्त करने का संदेश दिया है कार कवी इसलिए मुझे पसंद है अब इसमें यह आपका चार कोस्टन जो है यह एक एक नमबर कायेगा यह पूरा छे नमबर कायेगा एकजाम में चार कोस्टन आपका एक एक नमबर कायेगा तो प्यारे बच्चों पांचवा प्रसना आएगा दो नमबर का इस रचना से प्राप्त प्रेर्णा लिखो आपको कौन से प्रेर्णा मिली तो इस रचना से अब लिखोगे इस रचना से हमें यह प्रेर्णा मिली कि जीवन पत्में अनेक कठिनाईयां आएंगी लेकिन हमें लेकिन हमें उन कठिनाईयों से घबराना नहीं है हमें उन कठिनाईयों से घबराना नहीं है बलकी उसका सामना करते हुए या बलकी उसका सामना करते हुए करते हुए प्रगति पत पर पत पर आगे बढ़ना चाहिए इस रचना से हमें यह प्रेणना मिली कि जीवन पत में अनेक कठिनाईयों आएंगी लेकिन हमें उन कठिनाईयों से घबराना नहीं है बलकी उसका सामना करते हुए प्रगति पत पर आगे बढ़ना चाहिए प्यारे बच्चों कभी अग्ये जी ने कविता के प्रारंव में तिनके को ओच्छा तिनका करकर सम्भूधित किया है उसी तिनके को अंत तक आते आते कभी ने पावन तिनका करकर सम्भूधित किया है यह क्यों हुआ है तो मैं आपको बता दू कि जब तक हमें किसी वस्तु की छमता और सक्ति का पता नहीं चलता है तक तक वस्तु हमें महत्त ही लगती है या हमें हम हेर दिश्ट से उसको देखते हैं लेकिन जब उसके छमता और सक्ति का पता चल जाता है तो वही चीज़ें हमारे लिए महत्तुपूर लगने लगती है प्यारे बच्चो इस पार्ट से आपको ये सीखना है कि हमें किसी बात का बहाना नहीं बनाना है अगर हमारे पास बिसिष्ट साधन नहीं है तो हमें अपने ओ साधारर साधन के द्वारा ही अपने लख्ष को निधारित कर उसको प्राप्त करना चाहिए प्यारे बच्चों मुझे विश्वास है कि इस कर्टा का भावात आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा धन्यवाद